पिछले दो सालों में स्कूल स्टूडेंट्स में uh, जो मार्जिनलाइज्ड बैकग्राउंड से, जो S C category, S T category से स्टूडेंट्स आते हैं, उनको जो Scholarship दिया जाता है उसमें सेंट्रल फंडिंग लगातार घटने के कारण इस साल ये हुआ है कि साठ लाख स्कूल स्टूडेंट्स जो ग्यारहवीं और बारहवीं में पढ़ रहे हैं वो अपना Education डिसकंटिन्यू कर चुके हैं। दो हज़ार पंद्रह से अगर दो हज़ार बीस के आंकड़े देखें तो स्पेशली जो एससी कैटेगरी के स्कूल स्टूडेंट्स के लिए फेलोशिप होती है उसमें अट्ठावन परसेंट का सेंट्रल फंडिंग में डिक्लाइन हुआ है। Education का जो एक्सपेंसेस है उसको मीट करने में जो स्टूडेंट्स की दिक्कतें हैं उसको लेकर हमने भी अलग अलग विश्वविद्यालयों के छात्रों से बात करी।
पिछले साल तक तीन सौ पचास करोड़ रुपए सेंट्रल गवर्नमेंट Scholarship के नाम पर निकालती थी, अपने बजट में एलोकेट करती थी, जिसको इस साल घटाकर एक सौ इकतालीस करोड़ रुपए कर दिया गया, यानी एक सौ पचास करोड़ रुपए का कट किया गया। Hyderabad Central University में दो हज़ार बारह के पहले तक एम ए में पढ़ने वाले सभी स्टूडेंट्स को एक हज़ार रुपये पर मंथ का Scholarship दिया जाता था, जिसको बाद में आगे चलकर Fund cut का बहाना लेकर यूनिवर्सिटी ने बंद कर दिया। इसके बाद फिर बहुत सारे स्टूडेंट्स के द्वारा प्रोटेस्ट करने पर उसको फिर से शुरू किया गया, लेकिन अमाउंट को एक हज़ार से घटाकर साढ़े सात सौ रुपये कर दिया गया। और फिर कुछ दिनों के बाद जो सभी स्टूडेंट्स को वो Scholarship दिया जाता था वो घटाकर एमए फर्स्ट ईयर के छः सौ स्टूडेंट्स और एमए सेकेंड ईयर के छः सौ स्टूडेंट्स तक लिमिटेड कर दिया गया। लॉकडाउन के पहले पौंडीचेरी यूनिवर्सिटी में फ़ी हाइक के ख़िलाफ़ बहुत सारे स्टूडेंट्स प्रोटेस्ट कर रहे थे, जिसके बाद एडमिनिस्ट्रेशन ने ऐसा नोटिस निकाल दिया कि जो स्टूडेंट्स प्रोटेस्ट कर रहे थे उनको काउंसलिंग की ज़रूरत है। और उसके बाद फिर एक और नोटिस निकाल दिया जिसमें ये कह दिया कि जो स्टूडेंट्स प्रोटेस्ट कर रहे थे उनका Scholarship का अमाउंट कट कर दिया जाए।
इसमें कोई दो राय की बात नहीं है कि पैंडमिक में इकोनॉमिक हार्डशिप्स के चलते जो Department of Science and Technology का एक फेलियर रहा Scholarship को सही टाइम से डिस्पर्स करने में, और जो एल एस आर एडमिन की पोजीशन रही पिछले तीन चार महीनों से स्टूडेंट के डिमांड्स को नकारने की, whether it was pertaining to the reduction in fees और it was pertaining to the digital divide, और जो उनका डिसीजन रहा स्टूडेंट्स को फोर्स करने का कि वो पैंडमिक के बीच में आके हॉस्टल वेकेट करें, इन सब के चलते और जो हमारे पब्लिक Education सिस्टम में खामियां हैं और जो एक जनरल टेंडेंसी है वीक सोशो इकोनॉमिक बैकग्राउंड के स्टूडेंट्स को एक्सक्लूड करने की, उसके चलते ऐश्वर्या जैसी एक टैलेंटेड बच्ची जो खुद काफ़ी गरीब घराने से आती थी, उनको खुदकुशी करने पे मजबूर होना पड़ा।
The Inspire Fellowship was introduced to promote students to pursue a career in basic sciences, which it did in I S E R S till twenty sixteen, when it was suddenly limited to a select few, a select few which was selected by the D, by the D S T itself. The criteria of selection was then not clear, but later it turned out to be based on merit. The the scholarship amount, which was five thousand per month, which amounts to roughly sixty thousand per annum, was uh, a lot of people were deprived of it. Um, Along with that, the fees, which was earlier limited to within sixty thousand rupees, was slowly annually, uh, slowly and annually increased to, uh, which, which is now, I guess, one lakh rupees. Um, what this resulted in was that the, that the, the composition of students in I S E R started to shift towards the economically, towards the financially stronger sections of the society, as it became increasingly difficult for the uh, financially weaker sections of the society to afford studying in an I S E R. But uh, these must not be seen as independent events or isolated events. Rather, these must be seen as uh, consequences of the fault in uh, the greater scheme, uh, in the greater uh, scheme of privatization itself.
Jadavpur University में जो Research scholar Research कर रहे हैं उनमें से साढ़े चार सौ जन का रूसा का Scholarship अभी तक नहीं दिया गया है। और उसके बाद सी एस I R का जो Scholarship है वो बहुत इरेगुलर घुसता है, हर दो महीने में तीन महीने में घुसता है, जो कि अभी लास्ट तीन महीने से नहीं मिला है। स्टेट का जो Scholarship है वो रेगुलर आ रहा है, लेकिन जो नॉन नेट Scholarship है, नॉन नेट फेलोशिप है जो उनका वो उसका जो फॉर्म निकला है अभी वो सिर्फ ट्वेंटी ट्वेंटी के जो रजिस्ट्रेशन जिन्होंने रजिस्ट्रेशन किया है वही अप्लाई कर सकते हैं।
Kazi Nazrul University তুলনামূলকভাবে এ নতুন নতুন ইউনিভার্সিটি, অনেক নতুন ইউনিভার্সিটি। এখানকার এখানে সেন্ট্রাল গভর্নমেন্টের এর ও অনেক Scholarship স্টুডেন্টরা পায় না। এছাড়া এখানে বেশি সংখ্যক স্টুডেন্ট স্টেট গভর্নমেন্টের স্কলারশিপগুলো পায়, যেমন Kanyashree scholarship, Kanyashree scholarship এবং স্বামী বিবেকানন্দ Scholarship. এছাড়াও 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 মাইনরিটিদের Scholarship পায়। আমরা দেখি যে এমফিল এবং পিএইচডি যারা করছে তাদের Scholarship মার্চ এবং এপ্রিল মাস থেকে বন্ধ হয়ে গেছে, বন্ধ হয়ে যায় এবং সেটা জুন জুলাই পর্যন্ত বন্ধ থাকে। কিন্তু লাস্ট দু মাস সেপ্টেম্বর অক্টোবর মাস থেকে ধীরে ধীরে কিছু কিছু সংখ্যক স্টুডেন্ট এই Scholarship পেতে শুরু করে। এটা নন নেট Scholarship, এটা স্টেট গভর্নমেন্ট প্রোভাইড করে।
Ambedkar University का जो फीस स्ट्रक्चर है, that is a fee structure where the fees are generally kept high and then the then the university offers certain scholarships or not scholarship, fee waivers and concession for certain categories. Uh, इस साल ही हमने देखा है कि अम्बेडकर यूनिवर्सिटी में जो रिजर्व कैटेगरी के लिए जो फ़ी कंसेशन था uh, वो भी रिमूव कर देने का एक uh, कोशिश था।
जब लेकिन ये स्टूडेंट्स का प्रोटेस्ट के बाद यूनिवर्सिटी ने मजबूर हुआ इसको बंद करने के लिए। तो ये जो privatization का मॉडल है, आज तो सख्त ज़रूरत है कि स्टूडेंट्स का एक कॉमन एक एंग्स्ट है कि जहाँ पे फ़ी फ़ी हाइक और Scholarship कट, डिफंडिंग, और इसके खिलाफ आज ज़रूरत है एक university wide institute, across universities, across institutes एक यूनाइटेड Student movement को खड़े करना और इस privatization और neoliberalism का जो मॉडल है इसके खिलाफ आवाज़ बुलंद करना।